Hi guys, welcome back to another video of Economics on your Tips. आज अपन आ गए हैं part number 3 of chapter number 1 business studies पे। देखो जनाब, अपन ने सब कुछ पढ़ लिया, अपन ने देख लिया धंधा किसको कहते हैं, अपन ने ये समझ लिया इंडस्ट्री क्या है, अपन ने ये पढ़ लिया कॉमर्स और ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, ये सारी कहानियां क्या कहती हैं। आज जो अपन बात करने वाले हैं वो है ऑब्जेक्टिव के बारे में। यकीन मानिए ऑब्जेक्टिव ही सबसे जरूरी है और आपके यूनिट टेस्ट या फिर हाफ ईयरली एग्जाम में इसका आना लगभग तय है। तो चलो आज आपको बहुत बढ़िया से नंबर दिलाते हैं और चलिए शुरू करते हैं। ऑब्जेक्टिव ऐसे होते हैं, वैसे होते हैं, न जाने कैसे कैसे होते हैं। ये सब पढ़ने से पहले ये जरूरी है कि आप समझ लें कि ऑब्जेक्टिव होते क्या हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप ये वीडियो क्यों देख रहे हो, तो आपका जवाब होगा सर हमें इस टॉपिक में थोड़ी प्रॉब्लम है, तो उस प्रॉब्लम को हम सॉर्ट कर रहे हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि आज आप मोबाइल क्यों चला रहे हो, सर क्योंकि मेरी इच्छा कर रही है इसलिए चला रहा हूं, मुझे कोई वीडियो देखनी है मैं इसलिए चला रहा हूं। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप कक्षा 11वीं कॉमर्स में इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो, तो आपका जवाब होगा कि मुझे नंबर लाने। तो जो ये क्यों शब्द है ये कहलाता है ऑब्जेक्टिव का रीजन, और जो आपका जवाब है वो कहलाता है ऑब्जेक्टिव। मतलब कोई भी काम क्यों किया जाता है, जो उसका आंसर होगा वो होगा ऑब्जेक्टिव। यानी सिंपल भाषा में it refers to the end result. ये क्या है? एंड रिजल्ट, जिसके लिए हम सारे तामझाम करते हैं। इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन खोली है, इतने सारे लोगों को रखा है, इतना सारा काम हो रहा है, बिजली का बिल, पानी का बिल, इंटरनेट का बिल, मोबाइल का खर्चा, लैपटॉप का खर्चा, एसेसरीज का खर्चा, बिल्डिंग का खर्चा, रेंट, ये सब कुछ क्यों है? इस क्यों का आंसर है ऑब्जेक्टिव। समझ में आ गया? तो अगर मैं आपसे पूछूं धंधा क्यों चलाते हैं, तो आप बोलोगे सर एक ही वजह है धंधा चलाने की, तो प्रॉफिट, प्रॉफिट, प्रॉफिट। बिल्कुल सही कहा आपने, गलत बिल्कुल भी नहीं है। Profit is termed to be as the primary objective of every business. देखो यहां जो शब्द लिखा हुआ है ना उसको ध्यान से पकड़ना, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव एवरी बिजनेस। हर धंधे का, चाहे वो आपके साथ इमोशनली खेल रहा हो, मेंटली खेल रहा हो, फिजिकली खेल रहा हो, कैसे ही खेल रहा हो, इस धंधे का सिर्फ एक ही मकसद है, एक ही प्राइमरी मकसद है, जिसको हम कहते हैं प्रॉफिट। विदाउट प्रॉफिट कोई भी ऑर्गेनाइजेशन लंबे समय तक नहीं चल सकती है, ठीक है। बट एक चीज याद रखना कि प्रॉफिट कोई सोल ऑब्जेक्टिव नहीं है। हमने कहा प्रॉफिट प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, मेन बेसिक ऑब्जेक्टिव है, बट ओनली ऑब्जेक्टिव नहीं।
पहले तो ये समझते हैं कि ये बेसिक ऑब्जेक्टिव क्यों है या प्रॉफिट होने से क्या समझ में आता है। मैं बोला कि भाई ये ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिटेबल है, तो आपके दिमाग में क्या चलेगा? सर बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन। क्यों चलेगा ऐसे? इस प्रॉफिट वर्ड से क्या समझ में आया? तो जो इन्वेस्टर होता है वो प्रॉफिट से कुछ चीजें समझता है। तो why profit is considered to be in primary object? क्योंकि हमारा जो प्रॉफिट है उससे कई सारी चीजें डिफाइन होती हैं। जैसे कि अगर आपको अभी प्रॉफिट है तो ये माना जाएगा कि इस पैसे को आप कहां लगा सकते हो, अपनी ग्रोथ। तो अगर आपको प्रॉफिट दिख रहा है इसका मतलब ये ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करेगी। अगर आपको प्रॉफिट दिख रहा है तो हम मानेंगे कि ऑर्गेनाइजेशन में एफिशिएंसी है। एफिशिएंसी मतलब प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। सादा भाषा में बोलें तो किसी भी चीज को वेस्ट नहीं कर रही है। एफिशिएंसी मतलब बिल्कुल सोच समझ के फूक फूक के कदम रख रही है। तो अगर प्रॉफिट है तो माना जाएगा हाँ यार फूक फूक के कदम रख रही तभी इसको प्रॉफिट हुआ है। समझ रहे हो? तो एक इन्वेस्टर प्रॉफिट वर्ड सुन के ये सारी चीजें सोचता है, ये सारी चीजें समझता है, उसको समझ में आता है कि हाँ भाई ग्रोथ हो सकती है, उसको समझ में आता है कि एफिशिएंसी है ऑर्गेनाइजेशन में, उसको समझ में आता है कि ऑर्गेनाइजेशन अभी तो बहुत इजीली सर्वाइव कर लेगी, अगर प्रॉफिट है तो अभी सर्वाइवल का कोई दिक्कत ही नहीं आ रही है। ठीक है, अब एक चीज समझना, आपके प्रॉफिट की गिनती के और ऑर्गेनाइजेशन के प्रॉफिट की गिनती में बहुत बड़ा डिफरेंस है। हम पता है क्या सोचते हैं, एक सामान है जो कि सात रुपए में बना, दस रुपए में बिका, इन शॉर्ट तीन रुपए का क्या हो गया प्रॉफिट। क्या आप और मैं यही समझते हैं प्रॉफिट से? जी हाँ, पर क्या बिजनेस ये समझता है प्रॉफिट से? नहीं, बिजनेस में प्रॉफिट से पहले सैलरी निकलती है। किसकी? मालिक की। किसकी? मालिक की। यानी अगर मैं मालिक हूं तो ये सात रुपए में सबका खर्चा और मान लो दो रुपए ये मेरी सैलरी है। मेरी सैलरी क्यों है? क्योंकि अगर मैं इस ऑर्गेनाइजेशन पे नहीं बैठता तो मैं कहीं और बैठता, तो मुझे वहां भी तो सैलरी मिलती। तो मतलब मेरी ऑर्गेनाइजेशन है तो मैं अपना घाटा रहा हूं, प्रॉफिट होगा तो ही पैसा कमाऊं। नहीं, जितने भी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने मालिकों को भी सैलरी देती है और उसको भी खर्चे यानी एक्सपेंस में दिखाती है। इस बात को ध्यान रखना। समझ में आ गई मेरी बात? सारी ऑर्गेनाइजेशन अपने मालिकों को सैलरी देती है। तो यहां पर प्रॉफिट होने का मतलब समझ में आ रहा है आपको कि मालिकों को भी सैलरी मिल गई, उसके बाद भी पैसा बच गया, यानी कि बहुत बड़ी बात है। ठीक है, इसके बाद reward of taking risk. Profit होने का मतलब क्या है कि यार ये ऑर्गेनाइजेशन अच्छा खासा रिस्क ले रही है तभी ये प्रॉफिट बना पा रही है, क्योंकि अगर बिना रिस्क के प्रॉफिट होता तो दुनिया बना लेती। मैं बोल रहा हूं आपको बिना रिस्क के प्रॉफिट चार परसेंट ब्याज आ रहा है ना आपको, आपने अपना खाता किसी भी बैंक में खोला, चार परसेंट ब्याज आ रहा है, क्या ये प्रॉफिट है? नहीं है।
प्रॉफिट कहलाएगा ही नहीं, बिजनेस में नहीं कहलाएगा ये। अगर ये चार परसेंट प्रॉफिट होता तो भैया धंधा करने की जरूरत ही क्या होती है, तो इन्फ्लेशन में बढ़ जाता है। तो यहाँ पर प्रॉफिट क्या है? रिवॉर्ड ऑफ रिस्क। आपने रिस्क लिया जो कि बाकी लोग नहीं ले रहे, इसलिए आपको क्या मिला? प्रॉफिट मिला है। और प्रॉफिट होने से गुडविल बढ़ जाती है। अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि प्रॉफिटेबल है, अच्छी चल रही है, हम टाटा को क्यों जानते हैं? क्यों जानते हैं टाटा ग्रुप को? रतन टाटा जी की वजह से। पर इसके अलावा और भी बड़े रीजन है। टाटा ग्रुप प्रॉफिटेबल भी है, ठीक है ना, प्रॉफिट भी बनाता है टाटा ग्रुप, ठीक है। और टाटा ग्रुप अपने प्रॉफिट का बहुत सारा हिस्सा दान पे भी दे देता है, हम इसलिए भी जानते हैं, ठीक है। तो प्रॉफिट है एक ऑर्गेनाइजेशन को, इससे ये सारी चीजें समझ में आती हैं कि ऑर्गेनाइजेशन की गुडविल अच्छी है, उसकी रेपुटेशन अच्छी है, वो सर्वाइव कर लेगी, वो रिस्क ठीक ठाक ले रही है, एफिशिएंट है और भविष्य में वो ग्रो भी करेगी। इसलिए प्रॉफिट को बेसिक कोर ऑब्जेक्टिव माना जाता है। समझ में आ गया? पर सिर्फ कोर से तो काम चलेगा नहीं, ऑब्जेक्टिव बहुत सारे तरीके के होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ ऑब्जेक्टिव को तीन अलग-अलग टुकड़ों में बांट रहे हैं। आप भी अपनी कॉपी के अंदर जब भी आप इसको आंसर में लिखोगे, तीन टुकड़ों में बांटोगे, बहुत बढ़िया नंबर मिलेंगे, ठीक है। हमने ऑब्जेक्टिव को तीन टुकड़ों में बांटा, पहला ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा सोशल, सर्वाइवल नहीं social, S O C I A L, और तीसरा है पर्सनल। कौन कौन से? ऑर्गेनाइजेशनल, सोशल और पर्सनल, तीनों के नाम और मतलब समझो। ऑर्गेनाइजेशन मतलब धंधे का ऑब्जेक्टिव, सोशल मतलब जिस सोसाइटी में वो है उसका क्या मानना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं टाटा ग्रुप से क्या अपेक्षा करता हूं, मैं टाटा ग्रुप का कोई इन्वेस्टर वैसे तो मैं हूं, पर मैं इन्वेस्टर अगर मान लो नहीं हूं, मैं टाटा ग्रुप के बोर्ड ऑफ मेंबर्स में भी नहीं हूं, मैं टाटा ग्रुप को जानता ही नहीं हूं, मतलब मेरे लिए बस वो एक दूर की कोई कंपनी। तो मैं एक पब्लिक के नजरिए से टाटा ग्रुप से क्या चाहूंगा? अच्छा सामान बना के दे, कोई इधर उधर की चीजों में इन्वॉल्व नहीं हो, सब चीजें साफ सुथरी रखे, थोड़ा बहुत दान दक्षिणा भी कर दे, एम्प्लॉयमेंट भी कर दे, तो ये सोशल ऑब्जेक्टिव में आता है। तीसरा पर्सनल ऑब्जेक्टिव होते हैं। पर्सनल मतलब जो वर्कर वहां काम कर रहे हैं वो अपनी कंपनी से क्या चाहते हैं, जो एम्प्लॉइज वहां काम कर रहे हैं वो अपनी एम्प्लॉइज से क्या चाहते, वो कंपनी से क्या चाहते हैं, ठीक है। तो तीनों के बात समझ गए। सबसे पहले करते हैं ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव तीन होते हैं, ये याद रखना, सिर्फ ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव ही है जिनको आपको सीक्वेंस में पढ़ना है। एग्जाम्पल के तौर पे हम चलते हैं आज से छह साल पहले। आज से छह साल पहले एक कंपनी ने अपना परचम लहराया था, जिस कंपनी को हम जानते भी नहीं थे, जिस कंपनी को हम समझते भी नहीं थे, जिस कंपनी के बारे में हमने कभी सुना भी नहीं था, वो कंपनी चुपचाप आई और उसने आके भारत के हर एक शहर के रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड और उसके आसपास के एरिया में फ्री वाईफाई प्रोवाइड करे, दैट टू अनलिमिटेड। उस जमाने में जब 360 रुपए में एक जीबी इंटरनेट मिलता था, unlimited free wifi with the speed of approximately 50 और 100 एमबीपीएस। जब हम केबीज की स्पीड को भी 200 केबी मतलब बहुत बड़ी बात हो गई, उस समय बहुत ज्यादा स्पीड देते थे। एक ऐसी कंपनी आई जिसने सब कुछ खत्म कर दिया, उसने प्रॉपरली इस बिजनेस के ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव का यूज किया है। तो 6 साल पहले भारत में लॉन्च हुआ जियो। क्या लॉन्च हुआ? जियो। अंबानी ब्रदर्स में जो मुकेश अंबानी जी हैं, उन्होंने अपनी कंपनी लॉन्च कर दी जियो। जियो को यह बात पता थी कि जिस टेलीकॉम सेक्टर में वो घुस रही है उसमें कई सारे बड़े खिलाड़ी हैं, जैसे एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, भारत, भारतीय सरकार का बीएसएनएल, ऐसी कई ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि पहले से मस्त अपने परचम लहरा चुकी है। और इन सब के बीच में एक नई कंपनी का आना यह बहुत मुश्किल है। और अंबानी जी को तो अपन जानते ही हैं, हम धंधा वो करेंगे जिसमें राजा बनेंगे, ऐसा, ऐसा आउट ऑफ द बॉक्स नहीं करना है, मार्केट शेयर अपने पास सबसे ज्यादा होना चाहिए। तो उन्होंने सबसे पहला काम किया कि वो कैसे भी करके इस बाजार में अपना नाम चाहते थे। उनका बस एक ही ऑब्जेक्टिव था कि कैसे भी करके ये जो चार पांच नाम टेलीकॉम इंडस्ट्री में चल रहे हैं, इनमें बस एक नाम और जुड़ जाए, और वो नाम जोड़ने के लिए साम दाम दंड भेद जो करना पड़े वो मैं कर दूंगा। और इसलिए उन्होंने पहला ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव चूज किया जिसको हम कहते हैं सर्वाइवल, यानी कि जैसे तैसे बस अपना नाम बता दो, जैसे तैसे मार्केट का शेयर ले लो। और वो लेने के लिए उन्होंने पहले फ्री में इंटरनेट दिए और उसके बाद उस इंटरनेट को बंद करके अपने जियो सिम में डाल दिया, और पूरा भारत पागलों की तरह जियो सिम खरीदने लग गया। सब कुछ फ्री चल रहा था, एक पैसा नहीं देना था, सब कुछ फ्री था, और लोगों ने इंटरनेट को पानी की तरह पीना शुरू कर दिया। जब लोगों को उस पानी की आदत लग गई तो 2 से 3 साल के अंदर उन्होंने छोटा सा, अब देखो ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव कर गई है, ऑर्गेनाइजेशन का नाम आ गया है जियो, अब एयरटेल, आइडिया, इन सब के साथ साथ बोला जाने लग गया है। तो जब आपने अपनी पोजीशनिंग बना ली है तो अगला काम है आपका पैसे बनाने की बात सोचो। उनके पास अंधा हुआ था पैसे का, सवा लाख करोड़ रुपया लगा दिया उन्होंने। अब बोले अब रिटर्न की बात करते हैं। रिटर्न के लिए उन्होंने सबसे पहले निन्यानवे रुपए का एक प्लान चालू किया। वो पता नहीं क्यों था, मुझे आज भी समझ में नहीं आया। ठीक है, जिसके अंदर आपको रिचार्ज थोड़ा सस्ता मिलेगा और ये मिलेगा और वो मिलेगा, इस तरीके के उन्होंने दो तीन जुगाड़ कर दिए। और धीरे धीरे उन्होंने प्रॉफिट कमाना शुरू किया। क्या कमाना शुरू किया? प्रॉफिट कमाना शुरू किया। और आप देख रहे हैं।
जियो आज भी इंटरनेट देता है और 600, 700, 800 रुपए में आप लोगों को इंटरनेट मिलता है तीन महीने का, जो कि पहले फ्री में मिल रहा था। अब देखना सर्वाइवल हो गया, उन्होंने अपनी जगह बना ली, अब उन्होंने प्रॉफिट बनाना शुरू किया, प्रॉफिट भी बना लिया, तो अब क्या करें, चलने दो, नहीं, ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट बना के आगे बढ़ती है। और जैसे ही उन्होंने एक sustainable amount of profit generate किया, उनका अगला स्टेप उनके सामने था जो कि था नई नई कैटेगरीज में जाना। आपने देखा जियो का इतना सा वो डुचका आ गया था, क्या कहते हैं, मैं नाम भूल गया उसका, ठीक है, उसको जेब में रख के चलते रहो, वाईफाई बना देगा वो, ठीक है। फिर धीरे धीरे जियो के सेट टॉप बॉक्स आ गए, जियो सिनेमा आ गया, जियो फाइबर आ गया। ये क्या करा उन्होंने, प्रॉफिट बनाने के बाद अगले स्टेप की तरफ आगे बढ़े जो कि थी ग्रोथ। एक बात याद रखना बेटा, organisation objective, survival, profit, growth, ये तीनों इसी सीक्वेंस में चलते हैं। बिना सर्वाइव करे प्रॉफिट नहीं ले सकते। आप पहले दिन से ये सोचो कि मुझे प्रॉफिट मिल जाए, नहीं होगा। पहले सबके बीच में अपना नाम बनाओ, आपने नाम बना लिया, उसके बाद प्रॉफिट बनाने की सोचो, प्रॉफिट बना लिया, उसके बाद आप ग्रोथ के बारे में सोचो। यही सीक्वेंस रहता है और इसी प्रकार से ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव चलते हैं। समझ में आ गया? तो दुनिया की हर ऑर्गेनाइजेशन इन तीन पहलुओं पर रहती है, पहले सर्वाइव करती है, फिर प्रॉफिट कमाती है, एंड एट द एंड वो क्या करती है, ग्रोथ के बारे में सोचती है और फिर ग्रो करते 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 उसका काम चलता रहता है। ये तो हो गए ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव कि ऑर्गेनाइजेशन क्यों काम कर रही है, ठीक है। अब बात करते हैं जिस सोसाइटी में वो रहती है, जिस सोसाइटी में वो रहती है वो सोसाइटी उससे क्या चाहती है। देखो सीधी बात है, ऑर्गेनाइजेशन अपने सारे रिसोर्सेज सोसाइटी से लेती है, रॉ मटेरियल भी सोसाइटी से आ रहा है, बेच भी सोसाइटी को रही है, ग्राहक भी सोसाइटी वाले हैं, एम्प्लॉइज भी सोसाइटी, सब सोसाइटी तो है, आसपास के लोग ही तो है। तो अगर आसपास के लोगों को खुश नहीं रखोगे तो ऑर्गेनाइजेशन कैसे चलेगी? आज टाटा ग्रुप इतना क्यों चल रहा है? क्योंकि आसपास के लोग खुश हैं, लोग उसका सामान खरीदने में इंटरेस्टेड है। क्यों इंटरेस्टेड है? क्योंकि गुडविल अच्छी है। क्यों इंटरेस्टेड है? सामान अच्छा है। तो सोसाइटी क्या चाहती है आपसे? सोसाइटी के जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है, सोसाइटी चाहती है कि आप अच्छे क्वालिटी का प्रोडक्ट दो, खराब प्रोडक्ट मत दो। सोसाइटी चाहती है कि आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट करो। सोसाइटी चाहती है कि आप समय समय पर सोशल सर्विस कीजिए। आज टाटा ग्रुप के चलने की एक सबसे बड़ा रीजन ये है कि टाटा ग्रुप बहुत ज्यादा, मतलब अप्रोक्सीमेटली 69% ऑफ देयर प्रॉफिट वो दान कर देते हैं। तो इससे उनकी गुडविल बन रही है, पर सोसाइटी उससे खुश हो रही है। सोसाइटी खुश हो रही है क्योंकि वो ये ऑब्जेक्टिव को पूरा कर रहे हैं। देखो एक चीज समझो, सारी ऑर्गेनाइजेशन दुनिया में जितनी भी है सब हर एक काम को प्रॉफिट कमाने के लिए करती है, इसमें कोई दोराय नहीं और बुराई नहीं। तुम बिजनेस वाले हो, कॉमर्स वाले हो, कॉमर्स पढ़ रहे हो, तो इस चीज को समझो। अगर मैं फ्री में पेड़ पौधे भी लगा रहा हूं अपने टी शर्ट पहनकर, तो इसका मतलब क्या है कि मैं प्रॉफिट कमाने के लिए काम कर रहा हूँ, क्योंकि जब लोग मुझे देखेंगे तो लोग जानेंगे, थोड़ा मेरी तरफ एक सॉफ्ट नेचर आएगा, फिर देखेंगे ये कौन सी कंपनी में काम करता है, कौन सी कंपनी का मालिक है, फिर उस कंपनी के पास जाएंगे एंड एट द एंड वो सेल्स में कन्वर्ट होगा। तो घूम फिर के बात वहीं आती है, बट टुकड़ों में तोड़ें तो ये हमारे सोशल ऑब्जेक्टिव में आते हैं। और क्या कि भाई किसी भी प्रकार के अनफेयर मीन्स में मत रहे, मतलब किसी गलत कामों में मत लगो यार, पॉकेट में पता चले सब चुरा चुरा के सामान बेच रहे हैं, ठीक है। पॉल्यूशन जितना हो सके कम करें, कुछ पॉल्यूशन कम करने की टेक्निक्स का इस्तेमाल करें। जैसे आपने एप्पल देखा तो एप्पल सब कुछ बढ़िया कर रही थी, फिर एप्पल ने कहा यार हम प्लास्टिक खत्म करेंगे, तो उन्होंने अपनी पैकेजिंग को कम करके प्लास्टिक गायब कर दिया उसमें से पूरा। तो लोगों को लगा यार क्या बात है यार, एप्पल कितना बढ़िया काम कर रहा है, इतने टन प्लास्टिक एप्पल ने बचा लिया, ठीक है। ये क्या हुआ, ये सोसाइटी की तरफ एक अच्छा मैसेज गया है, ठीक है। तो ये हो गया सोशल ऑब्जेक्टिव, सोसाइटी क्या चाहती है। अब देखो ऑर्गेनाइजेशन क्या चाहती है एज अ कंपनी, वो समझ गए, सोसाइटी क्या चाहती है ऑर्गेनाइजेशन, वो समझ गए। इन दोनों में बीच में एक व्यक्ति रहे, वो जो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम कर रहा है। ऑर्गेनाइजेशन खुद का गोल तो पूरा कर रही है, पर जो उसके अंदर काम कर रहा है उनका गोल क्या है, तो उनका गोल है गुड वर्किंग एनवायरनमेंट, जहां काम करें वो अच्छा हो, खतरनाक ना हो, सेफ्टी मेजर्स हो, कोई नुकसान ना पहुंचाए, किस तरह की उल्टी सीधी हरकतें ना हो, ठीक ठाक सैलरी मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए मुझे पांच हजार में रख रखा है, कोई मुझे पचास हजार दे रहा है, ये पांच हजार से बढ़ा ही नहीं रहा। पीयर रिकॉग्निशन, मेरी बात अच्छा अच्छा बातें करें, अच्छी अच्छी बोलें, ऐसा नहीं सुबह आती लेट अपने चल बस काम कर, ऐसे कोई काम नहीं करना चाहता, ठीक है। मेडिकल फैसिलिटी हो, मेरा इंश्योरेंस हो, और मुझे पेड लीव मिले, लोन्स मिल पाए, ठीक है। ये काम करते, जैसे टाटा का एग्जांपल ले रहा हूँ तो टाटा को बार बार इसलिए यूज कर रहा हूँ, ऑब्जेक्टिव में वो काफी अच्छे से काम करते हैं। टाटा ग्रुप में अगर आप टीसीएस में हो तो आपके लिए कुछ फैसिलिटीज होती है, जैसे टाटा की गाड़ी ट्वेंटी परसेंट के आसपास ऑफ में मिलती है, ठीक है, ज्वेलरीज पे ऑफ मिलता है, हर साल प्रमोशन होता है, और फैसिलिटी, मेडिकल फैसिलिटी में आपको काफी सारा रिबेट मिलता है, बहुत सारी फैसिलिटी टाटा देता है अपने एम्प्लॉइज को, ठीक है। बच्चों की पढ़ाई होती है, बच्चों की फ्री एजुकेशन या मिनिमम पेड एजुकेशन जो है वो कंपनी की तरफ से हो जाता है, ठीक है, आपका इंश्योरेंस कंपनी करा के दे देती है। तो ये सारे काम क्या है, खुद का ही नहीं, खुद का ही नहीं, आपके लोग क्या कहते हैं बच्चों का, घरवालियों का, इनका भी चार one plus four, one plus five ऐसे इंश्योरेंस करा देती है, एक आप और चार आपके साथ वाले, ठीक है, ऐसे इंश्योरेंस करा के दे देती है। तो ये क्या है, ये वो ऑब्जेक्टिव है जो कि उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले लोगों के लिए वो ऑर्गेनाइजेशन को करने चाहिए, ठीक है, समझ में आ गया। तो तीन प्रकार के ऑब्जेक्टिव देखे, ऑर्गेनाइजेशन, सोशल और पर्सनल। ऑर्गेनाइजेशन में ऑर्गेनाइजेशन खुद क्या चाहती है, सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ। सोसाइटी क्या चाहती है, ये अपन ने बता दिया, अच्छा सामान, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ये सब। और वहां काम करने वाले लोग क्या चाहते हैं वो भी अपन ने बता दिया, अच्छी वर्किंग कंडीशन हो, कोई खराब नहीं बोले, कोई ठग खराब, मतलब पीयर रिकॉग्निशन उसको मिले, कॉम्पिटिटिव सैलरी उसको मिले, प्रमोशंस मिले, मेडिकल फैसिलिटी मिल जाए, इंश्योरेंस मिल जाए, एजुकेशन मिल जाए, ग्रोथ हो जाए, ये सब वहां काम करने वाले लोग जो है चाहते हैं। समझ में आ गया, क्लियर है। तो ये हो गए आपके ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन।
क्लियर? चलो तो आज की कक्षा को यहीं दे देते हैं पूर्ण विराम। आई होप सो आपको क्लियर हो गया होगा। इस चैप्टर के या इस टॉपिक के NOTES चाहिए नीचे डिस्क्रिप्शन में चले जाए, आपको मिल जाएंगे। जाइए एंड मजे लीजिए और शेयर कीजिए सबके साथ, ठीक है जी। चलिए तो मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। अगली वीडियो में हम इस चैप्टर को कर देंगे समाप्त और उसके बाद one shot and MCQ session आपका इंतजार कर रहा है। नेक्स्ट वीडियो में अपन पढ़ेंगे business risk, type of business risk और nature and causes of business risk, यानी कि एक 6 नंबर का टॉपिक जो आपके पेपर में आता है वो नेक्स्ट वीडियो में देख रहे होंगे, बिजनेस रिस्क। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।